राजस्थान के पुर्व मुख्यमंत्री जगरनात पहाडिया का बुधवार की देर रात निधन हो गया राज्य सरकार ने उनके निधन पर एक दिन के राजकिय शोक की घोशना की है पुर्व मुख्यमंत्री कुरोना संक्रमित थे प्रदेश के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने पहाडिया के निधन पर शोक जताया है वहीं गहलोत ने ट्वीट किया है कि राज्य के पुर्व मुख्यमंत्री जगरनात पहाडिया के निधन के खबर बेहद दुखद है पहाडिया ने मुख्यमंत्री राज्यपाल और केंद्रिय मंत्री के रूप में लंबे समय तक देश की सेवा की है वे देश के वरिस्ट नेताओं में से थे गैलोत के अनुसार पहाडिया हमारे बीच से कोरोना की वज़ा से चले गए उनके निधन से मुझे बिहद आगात पहुँचा है उन्होंने लिखा है कि शुरू से ही उनका मेरे प्रती बहुत स्नेह था उनके जाने से मुझे व्यक्ति गत छती हुई है एक सरकारी प्रवक्ता के अनुसार बारवजे राज्यमंत्री परिसत की बैठक होगी जिसमें पूर्व मुख्यमंत्री जगरनात पहाडिया के निधन पर शोक व्यक्त होगा पहाडिया के सम्मान में एक दिन का राज्यकिय शोक रहेगा इबम रास्ट्रिय ध्वज आधा जुका रहेगा सभी सरकारी कार्यालों में 20 मई का अवकाश रहेगा पहाडिया की अंतियस्टी राज्यकिय सम्मान से होगी आपको हमारी रिपोर्ट कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखिए बाकी और खबरों के लिए जुड़े रहेए SPN 9 News के साथ